Hello everyone, welcome to YesAcademy. आज इस वीडियो में 20 सितंबर के करंट अफेयर के बारे में बात करेंगे, जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो वीडियो आप लोग बिना स्किप किए पूरा देखिए, तभी आप लोगों से क्वेश्चन एग्जाम में बन पाएंगे। तो चलिए बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग इस चैनल पहली बार आए हैं या इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जब भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड होगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और वीडियो को आप लोग जल्दी से जल्दी देख पाएंगे। और जो लोग चैनल पर पहले से बने हुए हैं तो वीडियो को लाइक एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि और बच्चे इस चैनल से जुड़ सके और अपने एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर सकें। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी वैश्विक स्मार्ट सिटी रैंकिंग 2020 में कौन सा शहर टॉप पर रहा है? यदि आप लोगों से किसी क्वेश्चन का आंसर पता है, आप लोग साथ साथ कमेंट करके आंसर भी देते जाइए। इसका आंसर क्या होगा? Option A Singapore city top पर रही है। ऑप्शन ए आप लोग का सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, हाल ही में सेकंड क्वेश्चन है, हाल ही में जेके लक्ष्मी सीमेंट की नवीनतम ब्रांड जेकेएलसी सिक्सर सीमेंट का ब्रांड एम्बेसडर किसे चुना गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। किसे चुना गया है आप लोग बताइए जल्दी से। ये चुना गया है रोहित शर्मा को। किसे चुना गया है? रोहित शर्मा को आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वाराणसी के मुडवाडीह रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर नया नाम क्या रखा गया है? ये क्वेश्चन ऑलरेडी करवा चुके हैं पिछली क्लासेस में। इसका आंसर क्या हो आप लोगों से बनना चाहिए। इसका आंसर होगा बनारस रेलवे स्टेशन, यानी ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वैश्विक प्राथमिक उपचार दिवस कब मनाया गया? हाल ही में वैश्विक प्राथमिक उपचार दिवस कब मनाया गया? ये मनाया गया 12 सितंबर को, यानी ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, हाल ही में किस देश के द्वारा ओमान सागर में जिल्फाग्रा 99 नाम का एक नौसैनिक अभ्यास किया गया? क्वेश्चन नंबर फाइव का आप लोग को आंसर बताना है। इसका आंसर होगा ईरान। क्या है? ईरान आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हाल ही में सी पार्थ सारथी किस राज्य के नए चुनाव आयुक्त बने हैं? किस राज्य के बने हैं? ये बने हैं तेलंगाना राज्य के। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। क्या होगा? Option B. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में डब्ल्यू एच ओ के स्वतंत्र पैनल में किस भारतीय को शामिल किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किसे शामिल किया गया है? ये शामिल किया गया है प्रीति सूदन को। किसे? प्रीति सूदन को। ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने दक्षिण भारत की पहली किसान रेल को हरी झंडी दिखाई है? क्वेश्चन नंबर एट, इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, आंध्र प्रदेश राज्य ने दक्षिण भारत की पहली किसान रेल को हरी झंडी दिखाई है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, उनतीस तीस नवंबर 2020 में शंघाई सहयोग संगठन में शासनाध्यक्षों की मेजबानी कौन सा भारतीय शहर करेगा? कौन सा भारतीय शहर करेगा? ए करेगा नई दिल्ली। कौन करेगा? नई दिल्ली। ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन के दक्षिण पूर्वी एशियाई क्षेत्रों के तिहत्तरवें सत्र की मेजबानी किस देश ने की है? किस देश ने की है? ये की है थाईलैंड ने। ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंपनी ने विश्व के पहले फ्लोटिंग रिटेल मोबाइल स्टोर का उद्घाटन किया है? किसने किया है? बहुत ही न्यूज में था, ये किया है एप्पल ने। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option B. नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने सोशल मीडिया पर फर्जी सूचना और अफवाह फैलाने हेतु असोल चीनी या रियल शुगर नाम से एक अभियान की शुरुआत किया है? किसने किया है? ये किया है बांग्लादेश ने। आप लोग को याद रखना है। ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हिंदी दिवस कब मनाया गया? ये क्वेश्चन तो सबसे बनना चाहिए। चलिए इसका आंसर नहीं बता रहे हैं, इसका आंसर सभी लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। हाल ही में हिंदी दिवस कब मनाया गया, सभी लोगों को बताना है इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में सिटी बैंक की पहली महिला सीईओ कौन बनी है? जहां पे प्रथम आता है वो क्वेश्चन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है, आप लोग को ध्यान रखना है। हाल ही में सिटी बैंक की पहली महिला सीईओ कौन बनी है? ये बनी है जेन फ्रेजर। कौन बनी है? सॉरी, ये बनी है जेन फ्रेजर। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर हो क्या होगा? Option B. नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2020 का महिला एकल का खिताब किसने जीता है? किसने जीता है? ये जीता है नवामी ओसाका ने। किसने जीता है? नवामी ओसाका ने। नवामी ओसाका कहाँ की है? जापान की है। आप लोग को याद रखना है कहाँ की है? जापान की। आज का क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, हाल ही में एडवर्टाइजिंग एसोसिएशन ऑफ इंडिया के द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? सभी लोगों को इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है कि इसका आंसर क्या होगा। आप लोगों के लिए ये क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं कितने लोग इसका आंसर दे पाते हैं। तो ये रही आज की वीडियो। वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, और जो लोग चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किए हैं तो चैनल को जल्दी से फटाफट Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जब भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड होगी तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।